क्या आपने कभी रात में आसमान को देखा है और खुद को बहुत छोटा महसूस किया है? जब आप उन अनगिनत तारों को देखते हैं तो क्या आपको कभी ऐसा लगता है कि आप इस विशाल ब्रह्मांड में एक छोटे से कण हैं, जैसे इस विशाल ब्रह्मांड में आप एक छोटे से कण हो? यह विचार ही कितना अद्भुत है कि हम इस अनंतता का हिस्सा हैं, जहां हर तारा, हर ग्रह और हर आकाशगंगा एक कहानी कहती है। अब सोचिए कि हमारा यह ब्रह्मांड जो इतना विशाल है, शायद कई ब्रह्मांडों में से एक है। यह विचार कि हमारे ब्रह्मांड के परे भी कुछ हो सकता है, एक ऐसा रहस्य है जो हमें हमेशा से आकर्षित करता आया है। यह पैरेलल यूनिवर्सेस का अद्भुत विचार है। कल्पना कीजिए, एक ऐसा स्थान जहां हर निर्णय, हर घटना एक अलग दिशा में जाती है और एक नया ब्रह्मांड बनाती है। सदियों से पैरेलल यूनिवर्सेस ने इंसानों को आकर्षित किया है, चाहे वो कहानियों में हो, दर्शन में हो या हाल ही में साइंस फिक्शन में। ये विचार हमें सोचने पर मजबूर करता है कि क्या हो अगर हमारे जीवन के हर निर्णय का एक अलग परिणाम होता। लेकिन क्या होगा अगर ये दूसरी दुनिया सिर्फ कल्पना नहीं है? क्या होगा अगर ये ऑल्टरनेट रियलिटीज सच में मौजूद हैं और हम किसी दिन उन तक पहुंच सकते हैं? क्या होगा अगर वो सच में है? यह विचार ही कितना रोमांचक है कि शायद कहीं और एक और आप हो सकते हैं जो एक अलग जीवन जी रहे हैं। यह विचार शायद स्टार ट्रेक का कोई किस्सा लग सकता है, लेकिन ये एक सीरियस टॉपिक है जिसे फिजिसिस्ट और कॉस्मोलॉजिस्ट एक्सप्लोर कर रहे हैं। वे इस रहस्य को सुलझाने की कोशिश कर रहे हैं कि क्या सच में पैरेलल यूनिवर्सेस का अस्तित्व है। हालांकि हमें अभी तक कोई पक्का सबूत नहीं मिला है, लेकिन कुछ कंपेलिंग थ्योरीज बताती हैं कि हो सकता है कि हमारा ब्रह्मांड अकेला ना हो। कुछ वैज्ञानिक मानते हैं कि क्वांटम मैकेनिक्स और स्ट्रिंग थ्योरी जैसे सिद्धांत इस विचार को समर्थन देते हैं। तो तैयार हो जाइए, हम पैरेलल यूनिवर्सेस के साइंस, अटकलों और अजूबों के सफर पर निकलने वाले हैं। इस यात्रा में हम जानेंगे कि कैसे वैज्ञानिक इन रहस्यमयी दुनियाओं की खोज कर रहे हैं और क्या ये सच में हमारे अस्तित्व का हिस्सा हो सकते हैं। आइए इस अद्भुत यात्रा पर चलें और जानें कि क्या सच में एक यूनिवर्स नेक्स्ट डोर हो सकता है। कल्पना कीजिए कि एक शीशा दूसरे शीशे को रिफ्लेक्ट कर रहा है, जिससे रिफ्लेक्शंस का एक अनंत सुरंग बन रहा है। यह सुरंग कभी खत्म नहीं होती और हर रिफ्लेक्शन पिछले रिफ्लेक्शन की एक प्रतिलिपि होती है। यह कॉन्सेप्ट हमें पैरेलल यूनिवर्सेस की कल्पना करने में मदद करता है, जहां हर यूनिवर्स एक दूसरे का रिफ्लेक्शन हो सकता है, लेकिन फिर भी हर एक में कुछ न कुछ अलग होता है। यह पैरेलल यूनिवर्सेस की कंसेप्ट को समझने का एक आसान तरीका है। जैसे रिफ्लेक्शंस एक दूसरे से अलग होते हैं, वैसे ही पैरेलल यूनिवर्सेस भी एक दूसरे से अलग हो सकते हैं। ये यूनिवर्सेस एक दूसरे के साथ इंटरैक्ट नहीं करते, लेकिन फिर भी एक साथ कोएग्जिस्ट करते हैं।
हर यूनिवर्स शायद हमारे जैसे ही होगा, अपने खुद के फिजिकल लॉज और कॉन्स्टेंट्स के साथ, लेकिन कुछ यूनिवर्सेस में ये लॉज और कॉन्स्टेंट्स बिल्कुल अलग हो सकते हैं। कुछ यूनिवर्सेस में ग्रेविटी बहुत ज्यादा हो सकती है, जबकि कुछ में बिल्कुल नहीं। कुछ में टाइम बहुत तेजी से गुजर सकता है, जबकि कुछ में बहुत धीरे, या फिर बिल्कुल अलग, जो रियलिटी की हमारी समझ को ही चुनौती दे। ये ऑल्टरनेट रियलिटीज हमें सोचने पर मजबूर करती हैं कि क्या हमारा यूनिवर्स ही एकमात्र रियलिटी है या फिर और भी रियलिटीज हो सकती हैं जो हमारी समझ से परे हैं। फिजिसिस्ट्स ने अलग अलग टाइप्स के Parallel Universes के बारे में बताया है। कुछ थ्योरीज सजेस्ट करती हैं कि हमारे यूनिवर्स के अलावा और भी यूनिवर्सेस हो सकते हैं जो हमारे यूनिवर्स के साथ पैरेलल एग्जिस्ट करते हैं। ये यूनिवर्सेस हमारे यूनिवर्स से बिल्कुल अलग हो सकते हैं और इनमें अलग अलग फिजिकल लॉज हो सकते हैं। कुछ थ्योरीज बताती हैं कि यूनिवर्सेस हमारे साथ साथ एग्जिस्ट करते हैं जो अकल्पनीय दूरी से अलग हैं। ये यूनिवर्सेस इतने दूर हो सकते हैं कि हम कभी भी उनसे इंटरैक्ट नहीं कर सकते। ये डिस्टेंसेस इतनी ज्यादा हो सकती हैं कि हमारी करंट टेक्नोलॉजी से उन्हें मेजर करना भी इम्पॉसिबल है। दूसरी थ्योरीज बताती हैं कि यूनिवर्सेस ब्लैक होल्स के भीतर नेस्टेड हैं या हमारी टाइमलाइन से अलग हो गए हैं। ये थ्योरीज सजेस्ट करती हैं कि जब एक ब्लैक होल बनता है तो वो एक नया यूनिवर्स क्रिएट कर सकता है जो हमारे यूनिवर्स से बिल्कुल अलग हो सकता है। ये यूनिवर्सेस हमारी टाइमलाइन से अलग हो सकते हैं और इनमें टाइम और स्पेस का कॉन्सेप्ट बिल्कुल अलग हो सकता है। इसे ऐसे समझें, हर बार जब आप कोई फैसला लेते हैं तो एक नई टाइमलाइन बनती है जहां आपने ऑपोजिट चॉइस की होती। ये कंसेप्ट हमें समझाता है कि हर डिसीजन एक नई रियलिटी क्रिएट कर सकता है जहां चीजें बिल्कुल अलग हो सकती हैं। ये नई टाइमलाइंस हमारे यूनिवर्स के साथ पैरेलल एग्जिस्ट करती हैं और इनमें अलग अलग इवेंट्स हो सकते हैं। इससे अनंत ब्रांचिंग यूनिवर्सेस बनते हैं जिनमें से हर एक का अपना यूनिक हिस्ट्री होता है। हर यूनिवर्स में इवेंट्स अलग अलग हो सकते हैं और हर यूनिवर्स की अपनी एक अलग स्टोरी हो सकती है। ये ब्रांचिंग यूनिवर्सेस हमें सोचने पर मजबूर करते हैं कि क्या हमारे डिसीजंस का असर सिर्फ हमारे यूनिवर्स पर होता है या फिर और भी यूनिवर्सेस पर। यह समझना थोड़ा मुश्किल है, लेकिन बेसिक आइडिया ये है कि हमारा यूनिवर्स शायद एग्जिस्टेंस के एक बहुत बड़े कॉस्मिक फोम में सिर्फ एक बबल है। ये कॉस्मिक फोम बहुत सारे यूनिवर्सेस से बना हो सकता है और हर यूनिवर्स एक बबल की तरह हो सकता है। ये बबल्स एक दूसरे से इंटरैक्ट नहीं करते, लेकिन फिर भी एक साथ एग्जिस्ट करते हैं। ये कॉन्सेप्ट हमें सोचने पर मजबूर करता है कि हमारा यूनिवर्स कितना बड़ा है और क्या और भी यूनिवर्सेस हो सकते हैं जो हमारी समझ से परे हैं।
Parallel universes का विचार सिर्फ एक फिलोसॉफिकल थॉट एक्सपेरिमेंट नहीं है। इसकी जड़ें मॉडर्न फिजिक्स के कुछ सबसे कॉम्प्लेक्स और माइंड बॉगलिंग थ्योरीज में हैं। दो सबसे प्रोमिनेंट थ्योरीज जो मल्टीवर्स की संभावना का समर्थन करती हैं, वो हैं मल्टीवर्स थ्योरी और string theory. Multiverse theory cosmology और बिग बैंग के स्टडी से निकली है। ये बताती है कि हमारा ब्रह्मांड, जो एनर्जी के तेजी से एक्सपेंशन से बना है, शायद अकेला नहीं है। इसकी बजाय अनगिनत दूसरे यूनिवर्सेस भी उसी इवेंट से या ऐसे ही इवेंट से बने होंगे। दूसरी तरफ स्ट्रिंग थ्योरी रियलिटी के मूल स्वरूप के बारे में बताती है। ये बताती है कि यूनिवर्स छोटे छोटे वाइब्रेटिंग स्ट्रिंग्स ऑफ एनर्जी से बना है और अलग अलग वाइब्रेशन से अलग अलग पार्टिकल्स और फोर्सेस बनते हैं। स्ट्रिंग थ्योरी के अनुसार हमारे एक्सपीरियंस की गई चार डिमेंशंस, तीन स्पेशल डायमेंशंस और टाइम से कहीं ज्यादा डायमेंशंस हो सकती है और दूसरे यूनिवर्सेस इन हिडन डायमेंशंस में एग्जिस्ट कर सकते हैं। चलिए इसे थोड़ा लेस एब्स्ट्रैक्ट बनाते हैं। हम सभी ने कभी ना कभी सोचा है कि अगर हमने अपनी लाइफ में कुछ डिसीजंस अलग लिए होते तो क्या होता। ये विचार हमें एक फैसिनेटिंग जर्नी पर ले जाता है। एक ऐसे यूनिवर्स की कल्पना कीजिए जहां आपने अपनी लाइफ के एक क्रिटिकल जंक्चर पर एक अलग डिसीजन लिया था, जैसे कि आपने उस जॉब ऑफर को एक्सेप्ट कर लिया होता जो आपने रिजेक्ट कर दिया था। हो सकता है कि आपने वो जॉब ऑफर एक्सेप्ट कर ली होती, उस नए सिटी में चले गए होते या आखिरकार अपने क्रश को प्रपोज कर दिया होता। हर डिसीजन का एक अलग आउटकम होता। उस पैरेलल यूनिवर्स में आपकी लाइफ अलग ढंग से अनफोल्ड हुई होगी, जिससे पूरी तरह से नए एक्सपीरियंसेस और आउटकम्स मिले होंगे। शायद आपने नए फ्रेंड्स बनाए होते, एक अलग करियर पैथ चुना होता या एक कंप्लीटली डिफरेंट लाइफस्टाइल अपनाया होता। अब इसे उन सभी डिसीजन से मल्टीप्लाई करें जो आपने कभी लिए हैं और वो सभी डिसीजंस जो बाकी सभी ने कभी लिए हैं। हर एक डिसीजन एक नए यूनिवर्स को जन्म देता है जहां पॉसिबिलिटीज अनंत हैं। संभावनाएं सचमुच माइंड बॉगलिंग हो जाती हैं। सोचिए, कितने सारे यूनिवर्सेस हो सकते हैं जहां हर एक व्यक्ति ने अलग अलग डिसीजंस लिए हैं। ऐसे यूनिवर्सेस हो सकते हैं जहां डायनासोर्स अभी भी धरती पर घूमते हैं, जहां ग्रेविटी उल्टा काम करती है, या जहां आप एक फेमस एस्ट्रोनॉट हैं या एक रॉक स्टार हैं। ये विचार हमें सोचने पर मजबूर करते हैं कि हमारी रियलिटी कितनी फ्लेक्सिबल और डायनामिक हो सकती है। बेशक ये सिर्फ फन थॉट एक्सपेरिमेंट्स हैं, लेकिन ये हमें हमारी इमेजिनेशन की बाउंड्रीज को एक्सप्लोर करने का मौका देते हैं। लेकिन ये मल्टीवर्स कॉन्सेप्ट के शीर स्कोप और पोटेंशियल को दर्शाते हैं। ये हमें ये समझने में मदद करते हैं कि हमारी रियलिटी कितनी वास्ट और कॉम्प्लेक्स हो सकती है।
ये बताते हैं कि हम रियलिटी को जैसा जानते हैं वो एक बहुत बड़े, ज्यादा कॉम्प्लेक्स और इन्फिनिटली मोर स्ट्रेंज टैपेस्ट्री का एक छोटा सा हिस्सा है। हर थ्रेड, हर डिसीजन एक नए यूनिवर्स को जन्म देता है और ये सभी यूनिवर्सेस मिलकर एक विशाल टैपेस्ट्री बनाते हैं। जब हम इस कॉन्सेप्ट पर विचार करते हैं तो हमें ये समझ में आता है कि हमारी लाइफ में हर डिसीजन कितना महत्वपूर्ण है। हर चॉइस एक नई पॉसिबिलिटी को जन्म देती है और ये पॉसिबिलिटीज अनंत हैं। ये ब्रांचिंग डिसीजंस हमें ये सोचने पर मजबूर करते हैं कि हमारी लाइफ कितनी इंटरकनेक्टेड और इंटरडिपेंडेंट है। हर डिसीजन का एक रिपल इफेक्ट होता है जो हमारी लाइफ को एक नए डायरेक्शन में ले जाता है। ये विचार हमें एम्पावर करते हैं कि हम अपनी लाइफ के आर्किटेक्ट हैं। हमारे डिसीजंस हमारी रियलिटी को शेप करते हैं और ये हमें एक सेंस ऑफ कंट्रोल और पर्पस देते हैं। अंत में मल्टीवर्स का कंसेप्ट हमें ये सिखाता है कि हमारी रियलिटी कितनी वास्ट और इंटरकनेक्टेड है। हर डिसीजन, हर पॉसिबिलिटी एक नए यूनिवर्स को जन्म देती है और ये सभी यूनिवर्सेस मिलकर एक विशाल इंटरकनेक्टेड टेपेस्ट्री बनाते हैं। तो अगली बार जब आप किसी डिसीजन के बारे में सोचें तो याद रखें कि आपकी चॉइस एक नई पॉसिबिलिटी को जन्म दे सकती है और ये पॉसिबिलिटीज अनंत हैं जो हमें एक फैसिनेटिंग और एंडलेसली इंट्रीगिंग रियलिटी की ओर ले जाती है। ये विचार हमें हमारी लाइफ की कॉम्प्लेक्सिटी और पोटेंशियल को समझने में मदद करते हैं और हमें ये सिखाते हैं कि हमारी रियलिटी कितनी वास्ट और मिस्टीरियस हो सकती है।